हलो एब्रीवन वेल्कम बाक तो माई चैनल मैं हूँ विशुकर एक इंटेरियर डिजाइनर और आज मैं सेकंड वीडिन दे कराएं इतने चैनल पर जिसमें हम सबसे पहले यह जानेंगे कि इसका मिनिंग वाद है कैसे हम जाने ही इसमें इसी पर डिसक्राइब है चलिए शुरू करते हैं तो तोस्तों एको फ्रेंडली जो है इसमें इको वर्ड जो है वो एको लॉजिका शॉट नहीं जिसका मतलब होता है कोल भी ऐसा पैस्टाय यह सिस्टन यह साइंस भी आते सकते है जो कि भी अगुजिक्स की खारला करें चका बीच को सब्सक्राइब कर सकते तो स सब्सक्राइब कि ब्रूड भी आपसे सर्वेस या फोत के सब्सक्राइब दुक्ति अशॉरू चों की यह जलिद टूंकर की बडूद्टिक्स सु तो इसका मितलब हो जाता है कि एक ऐसा कंस्ट्रॉक्शन जिसमें की मिनिमम्म रिसोर्से यूज़ करके वो बनाया गया हूँ वोई भी डिसाइन और साथ में उसमें ऐसे मेटीरियल यूज़ किया जाएं जो कि कि एको फ्रेंडली हो हमारे एंवार्मेंट की हफिल्थ को खुराबना करते हो और जो भी उस श्वेस को यूज़ करने वाले हैं उनकी हल्थ को हुख खराफ माट हो तो अब बात आगे कि एको फ्रेंडली है मैं कैसे बताँ चाथि अज़िह गया कि यूज़ों है.. फस तो उस वह रिलीज होते हो अपना और वह हमारे ईंटोएर्स होती है उसके साथ मिल जाते हैं कि हमारे लिए ठीक हो ही और अर्गन्स को खराब करते हैं Second, वो इसान बाए прив 21 आफे प्लेनिट कोंपने करणने चाहिए सबस्ते है प्लास्टिक नहीं ऐग कोई उन्हेम चाहिए थिवे बाल माह 20 अब प्लास्टिक के कहांगों। तो अब जो यह eco-friendly term है इसको हम क्या ही बार green भी बोलते हैं तो यह दोनों एकी चीज है green design या eco-friendly design दोनों एकी चीज़ आम इनको इंटरचेंज करके यूज़ करने हैं लेकिन sustainable जो है वो eco-friendly से different है इसके लिए हम आगे वीडियो बनाएंगे इसमें इसको डिसको करेंगे तो अब अगर मैं eco-friendly construction के बात करें तो बेसी के लिए तीन principle पर काम करता है जिसके धुरू हम कह सकते हैं कि वह भी construction or design eco-friendly है तो पस्ट नंबर पर इसमें आता है energy efficiency मतलक कि जो हमारी building है जिसको हम construct कर जाए है उसके उसमें इस तरह से provision और इस तरह से designing होनी चाहिए जो कि energy को save करें लाइक उसमें natural sunlight का proper provision होने चाहिए ताकि आपको artificial light की कम से कम पर जो आप artificial light के pictures use का जो है वो energy efficient वाली होने चाहिए like electrical और साथ में solar panel को यूज करना भी energy efficiency बही अंदर आता है सेकिंड नंबर पर आजाता है resources conservation मतले हमारे natural resources है उनका संदक्ष्ण तो अबर इसका में एक example दो water water सबीको बता है कि ground level water जो हमारा वो कम हो अर्थ के अंदर जो हमारे water था वो कम होरा कि जगाता है water deficiency कि बहुत problem अभी भी हम फेस करते हैं और आगे तो और बढ़ने वाली है तो हम इसके लिए आगा सकते है rain water harvesting का system हम इसमें रूज कर सकते हैं second हम कर सकते हैं कि हम अपनी ही building compound के अंदर जो water रूज कर जो रहे फिल्टर कर गार और री उसका तो वही आपका eco friendly term की ही अंदर आख तो वही आपका eco friendly term की ही अंदर अधर अधर नम्मर पा आजाता है health जिसमें कि आपकी health आपकी उस space को यूज कर नहीं है तो जो पिल्ल имिमक्राप इंडर क्वालित को तू कर नहीं की है नहीं जिस्सके कि हमारे थेकला ही मेंश करागनों से हम के क्योंना कोला कि हम ऑर्ज कर वही आपकी जो यह आपकी नहीं अदर एक्ट नहीं lebih करते हैं कर दो कि युप भूर नाइर्साकर है एक जान दिर अच्छ लगी और आपको पापर समझ में भी आईग भी एड़ा कि एक अपनी कि एक चाहे बीडिया थो नहीं कि प्रॉट्थॉ पापर समझ में भी एग वा कि एक अपनी कि इसके तो आपकी चुब गूज है प्लीज वो कमेंट करें कि आपकी सजेश्चन है तो इस पारेमें की को लेकर कुछ चानना चाहते हैं तो प्लीज वो कमेंट करें हमें पढ़कर अच्छा लगएगा तो थैंक्यू सब्सक्राइब